साब जैसी लहराती सड़कों पर तेज रफ्तार बाहन कैसे मौत का कारण बन जाते हैं यह बात कीजी से चुपी नहीं है इस क्रीन पर यह दल को दहलाने बाला वीडियो देखिए जसमें चंद सेकंडों में एक नव योवक ने कैसे दम तोड़ दिया यह खबर मत्रदेश के सागत जड़े के रहली से आई है जहां पर आपको बता दे बीते दिन मांदरा रोड पर एक तेज रफ्तार बाइक सबार कॉलोनी की बाउंडरी से टकरा गया और मौके पर उसकी मौत हो गई इस पूरे मामले को लेकर ठानेदार आलो को पाध्याई ने यह बताया है कि गड़ा कोटा ठाना के किलाबाट नवासी गोपाल और फमौनू पिता किसोर सिलाबाट जिसकी उमरे लगबग 27 साल की है वो तेज रफ्तार में नदी तरप से रहली की ओर आ रहा था मोड पर सीधे जाकर कल्पधाम कोलोनू की बाउंडरी के पास एक पेड़ से टकरा गया सर में चोटे यह इन थी उसके कारण उसकी मौत हो गई हाला कि इस पूरे मामले में पुलिस ने मर्ग कायम कर लिया है और प्राप्त जानकारी के अनुसार योबक गड़ा कोटा में ही क्योक से संचारक था और रही ली आया था बाईक का पेट्रोल खतम हो गया था और चोक लगा कर पेट्रोल पंप तक वो जल्दी पहुंच सके इसलिए तेजरप्तार में बाईक चला रहा था और बाइक जब वो चला रहा था था थो बाइक मोड पर पहुंची लेकिन मोड पर हुआ है बाइक मोड नहीं पाई वो इसीधे बाउंडरी में टकरा गए घटना के बाद यह वीडियो अब सोसल मेडिया पर बाइरल हुआ है जहां पर देखते ही देखते तेज रफ़ता एक योबर इस जिन्दगी से चला गए ब्यूर रपोर्ट खबार एक्सप्रेस निज रही पार्म ट्रेक लेकर आया है त्योवार धमा का अब ट्रेक्टर खरीदी पर पाई एक सुनस्चित उफार किसानों के लिए फार्म ट्रेक ट्रेक्टर बना अभी तक का नम्मर बन ट्रे खरीदने के लिए अभी संपर्क करें भूपिंदर पडरिया 94-25-99-99-29 हमारा पता है पडरिया ट्रेक्टर से सोरूम चांदपर रोड रहली सागर माई